बॉलिवुड के बादशाः शारुख खान ने इस इंडस्ट्री में अपने 25 साल पूरे कर लिये हैं लेकिन कैसे बने शारुख बॉलिवुड के बेताज बादशाः चलिए शारुख के इस 25 साल के फिल्मी सफर पर एक नज़र डाल लेते हैं भले ही शारुक आज इस फिल्म इंडस्ट्री में अपना मकाम हासल कर चुके हैं पर उनके लिए ये सफर नहायती आसान नहीं था असी के दशक में सरकस और फॉजी जैसे कई टेलिविजन सीरीज में दिखने के बाद फाइनली 1992 में फिल्म दिवाना से शारुक ने बॉलिवुड में कदम रखा उनके करियर के शुरुआती दोर में उन्हें डर, बाजीगर और अंजाम जैसी फिल्मों में खलनायक के लिए सराहा जाता था फिर दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे, दिल तो पागल है, कुछ-कुछ होता है और महबते जैसी फिल्मों ने उन्हें देखते ही देखते King of Romance बना दिया उनके बहतरीन अक्टिंग और जीत और लगन के वज़े से आज शारुक पदमश्री और 14 फिल्म पे रवार्ड्स के अधिकारी है शारुक के पिछले 25 सालों से इस अदाकारी के जजबे को हम सलाम करते हैं तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं शारुक के इन 25 सालों के बारे में आपकी कौन सी शारुक की फिल्म है फेवरेट बताईए हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में और जुड़े रहे हमारे साथ सिर्फ पर सिर्फ बॉलिवूद स्पाई पे